Hello friends, graph theory के लेक्चर नंबर 42 में आपका स्वागत है। ये लेक्चर डिस्क्रीट मैथमेटिक्स का है और इसमें अभी डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं ग्राफ थ्योरी। ग्राफ थ्योरी में और भी लेक्चर हमने पहले बनाया है, आप उसको भी सीक्वेंशियली देखेंगे। आज से हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं Isomorphic Graph. Isomorphic Graph का मतलब क्या है? देखिए, Isomorphic Graph का पहले डिफिनीशन अगर हम देख लें कि graph is isomorphic if they are identical graph design in different way. ये हमेशा कॉम्परेटिव टर्म है। अगर Isomorphic Graph की बात करें तो ये दो ग्राफ की बात करता है और दोनों आइडेंटिकल हों, दोनों सिमिलर हों। तो ग्राफ के केस में ये बताना कि दोनों सिमिलर हैं ये आसान काम नहीं है, बहुत कठिन काम है, लेकिन छोटे लेवल पर ये काम आसानी से हम विजुअलाइज करके देख सकते हैं। तो इसी बात को ये आगे कहते हैं कि they are identical in every theoretical properties. तो दो ग्राफ अगर आइडेंटिकल हैं तो कैसे हम देखने में एक जैसे हो, ऐसी बात नहीं है। ग्राफ देखने में हो सकता है एक दूसरे से डिफरेंट हो, लेकिन आइडेंटिकल हो। कैसा दिखेगा जरा सा विचार करें। हम दो ग्राफ की बात करते हैं, हम इस ग्राफ की बात करते हैं, ये दोनों ग्राफ जरा सा देखें, क्या ये देखने में आइडेंटिकल है? नहीं, लेकिन ये दोनों ग्राफ आइसोमॉर्फिक है। अगर ये क्वेश्चन हमसे पूछा जाए तो हम बोलेंगे यस, देखने में भले एक जैसा ना हो लेकिन आइडेंटिकल हैं। कैसे आइडेंटिकल हैं? हम ग्राफिकल प्रॉपर्टीज़ की बात करेंगे। ग्राफिकल प्रॉपर्टीज़ क्या कहता है कि वर्टेक्स पहले ग्राफ में मान लेते हैं ये ग्राफ हमारा जी वन है, इस ग्राफ का नाम हम जी टू दे दें, तो जी वन में जो भी वर्टेक्स हैं, जिसको इस तरह से लिख लें हम, इसमें वर्टेक्स हैं ए, बी और सी। अगर जी टू की बात हम करें तो जी टू में भी जो वर्टेक्स सेट है यहाँ पर ए बी सी, अब यहाँ पर हमें देखना क्या है, देखना ये नहीं है कि ए बी सी यहाँ भी है यहाँ भी हो सकता है। इस ग्राफ का नाम हम ए बी सी के बदले अगर लिख, लिख दें हम पी क्यू और आर, तब तो ये ए बी सी बदल जाएंगे, वर्टिकल वर्टेक्स का नाम बदल जाएगा, पी क्यू एंड आर हो जाएगा। क्या अब ये आइडेंटिकल है? देखिए हम इसकी बात ही नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर नेम की बात नहीं होती है। हम बात करते हैं अगर कोई ग्राफ, ग्राफ आइसोमॉर्फिक है तो उसके कैरेक्टरिस्टिक की बात करके हैं, उसके व्यू की बात नहीं करते। ये दोनों ही ग्राफ आइडेंटिकल इसलिए हैं कि यहाँ पर वर्टेक्स अगर तीन है, मतलब यहाँ पर तीन वर्टेक्स है, तीन वर्टेक्स यहाँ भी है। हम कार्डिनलिटी की बात कर रहे हैं, उनके नाम क्या है ये हमारे लिए मायने नहीं रखता है। हाँ, विजुअलाइज करने के बाद हम ऐसा देख सकते हैं कि ये ए जो है, ए की जो प्रॉपर्टी है वो कायदे से आर की तरह है। फिर बी की बात करें तो बी के जगह पर हम पी, पी को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सी के जगह पर हम क्यू को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम देखें, अगर इसी ग्राफ को हम घुमा दें तो इस तरह की प्रॉपर्टी आ जाएगी। तो यहाँ पर बात आइडेंटिकल कहने का मतलब कि ग्राफ प्रॉपर्टीज की हम बात करेंगे। पहले तो हमने वर्टेक्स का काउंट किया कि ठीक है थ्री वर्टेक्स है। एज की बात करें तो यहाँ पर एज भी है। जिस ग्राफ के एज की बात करें तो एज क्या है भाई, तो ये बी है, बी सी है और ए सी है, मतलब थ्री एज हैं और यहाँ भी थ्री ही एज है। तो हम ग्राफ की प्रॉपर्टी की बात करें तो हम देखेंगे कि वर्टेक्स और एज ग्राफ में है क्या। ग्राफ के दो ही एलिमेंट हैं, वर्टेक्स और एज। तो वर्टेक्स और एज की हम बात करेंगे, इन दोनों प्रॉपर्टी की बात करेंगे, हम साइज की भी बात नहीं करेंगे। अगर मान लेते हैं इसके इक्विवेलेंट में, इसके आइसोमॉर्फिज्म में अगर हम इस तरह का एक ग्राफ बना लें और फिर हम डिफरेंस देखें कि भाई इसका एज तो बड़ा है, इसका एज छोटा है, हम लंबाई की बात नहीं करते, यहाँ पर एंगल की बात हम नहीं करते कि इसका एंगल क्या है, थीटा की बात हो, थीटा बराबर है नहीं है, ऐसे कोई बात नहीं है। हम ग्राफ की प्रॉपर्टीज में सिर्फ ये पहला पॉइंट है कि दोनों ही ग्राफ में वर्टेक्स बराबर होने चाहिए, नंबर ऑफ एज बराबर होने चाहिए, और भी कोई प्रॉपर्टी हम देख सकते हैं तो निश्चित रूप से हम जब देखेंगे तो हम यहाँ पर डिग्री सीक्वेंस की बात करेंगे। डिग्री सीक्वेंस क्या करता है, देखिए अगर ए के डिग्री सीक्वेंस की बात करेंगे तो ये टू है, इसका भी टू है, इसका भी टू है। यहाँ पर डिग्री सीक्वेंस क्या है, यहाँ भी बराबर है, यहाँ भी डिग्री सीक्वेंस टू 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 बराबर है। अब इनका नाम अगर हम डी ई एफ रख दें, हमको कोई फर्क नहीं पड़ता। तीन वर्टेक्स सारे ग्राफ में है, तीन एजेज सारे ग्राफ में है और तीनों के डिग्री सीक्वेंस बराबर है। हर वर्टेक्स दो डिग्री के साथ जुड़ा हुआ है। ये कंप्लीट ग्राफ है। तो इस तरह के ग्राफ की अगर हम बात करें तो यहाँ अब Isomorphic Graph का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। अब एक दूसरा फिगर जरा बना लें, हम देखें क्या उसमें कुछ बदलाव किया जा सकता है या बदलने के बाद उसकी प्रॉपर्टीज को हम रीड करेंगे, क्योंकि हम ग्राफ के साइज एंगल की बात नहीं करेंगे। Isomorphic Graph को फाइंड करना, विजुअलाइज करना थोड़ा सा कठिन काम है, लेकिन हम समझने की कोशिश करेंगे। जो हर ग्राफ के प्रॉपर्टी पर सिमिलर है उसी को हम बोलेंगे Isomorphic Graph. अब जरा सा इस ग्राफ को देखिए, मान लेते हैं हम एक इस तरह के ग्राफ की बात कर लें, ए बी सी और डी, ये चार हमारे पास वर्टेक्स हैं। एक दूसरा ग्राफ इसके इक्विवेलेंट में बनाने की कोशिश करें। अभी इस ग्राफ को देखिए, यहाँ पर हम पी क्यू आर और एस की बात करते हैं। अब विजुअलाइज करने से हमें तो लग रहा है कि दोनों डिफरेंट ग्राफ हैं, लेकिन क्या ऐसा है? क्या ये आइसोमॉर्फिक है? इस ग्राफ को हम नाम दे देते हैं जी वन और इस ग्राफ को हम जी टू नाम देते हैं। अब हमारा सवाल ये है कि जी वन और जी टू Isomorphic Graph हैं या नहीं है। तो केवल विजुअलाइज करने से हमें अगर ऐसा लगता है कि नहीं ये तो अलग है, ये इसका डिज़ाइन बिल्कुल अलग है, तो डिज़ाइन की बात हम आइसोमॉर्फिक में नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले नंबर ऑफ वर्टेक्स, जी वन के वर्टेक्स कितने हैं? A B C D four हैं। जी टू के वर्टेक्स कितने हैं? अगर उनकी कार्डिनलिटी की बात हम करें, यहाँ भी फोर है, मतलब वर्टेक्स के केस में तो दोनों बराबर हैं। अब एजेस की बात करें, जी वन के एज कितने हैं? One two three four five, one two three four five, यहाँ भी यहाँ फाइव है। तो यहाँ जी टू की अगर हम एज की बात करें तो इनकी भी कार्डिनलिटी फाइव है। मतलब ये दो प्रॉपर्टीज में तो ये दोनों बिल्कुल सिमिलर हैं, देखने में भले ही अलग हों। अब जरा सा इसी पर और गौर करें, हम बात करें डिग्री सीक्वेंस की, तो इसका डिग्री क्या है? थ्री है, इसका डिग्री टू है, इसका डिग्री थ्री है, इसका डिग्री टू है। इस ग्राफ को जरा गौर से देखें, इनकी भी डिग्री थ्री है, इनका भी डिग्री थ्री है, इनका डिग्री टू है, इनका डिग्री टू है। तो डिग्री सीक्वेंस में भी अगर हम देखें तो इस पूरे ग्राफ में दो वर्टेक्स ऐसे हैं जिनकी डिग्री थ्री है, इस पूरे ग्राफ में भी दो डिग्री ऐसे हैं जिनका डिग्री थ्री है, यहाँ पर भी टू डिग्री का दो वर्टेक्स है, यहाँ भी टू डिग्री का टू वर्टेक्स है। अब इसके आधार पर हम आसानी से कह सकते हैं कि both the graph are isomorphic, दोनों सेम है, कहीं कोई अंतर नहीं है, क्योंकि डिग्री सीक्वेंस के आधार पर हम आसानी से कह सकते हैं कि ये ग्राफ इसी तरह से बनाए गए हैं। तो हमें अगर Isomorphic Graph टेस्ट करना है, सामान्य वे में पिक्टोरियल फॉर्म में छोटे अगर ग्राफ हैं तो आप आसानी से इसको कर सकते हैं। अदरवाइज हर ग्राफ के नंबर ऑफ एज को काउंट कीजिए, नंबर ऑफ वर्टेक्स को काउंट कीजिए, उनके डिग्री सीक्वेंस को की मैचिंग कीजिए। अगर आप पाते हैं कि हर परिस्थिति में, चाहे वर्टेक्स की बात हो, एजेस की बात हो, डिग्री सीक्वेंस की बात हो, अगर सब कुछ सिमिलर है तभी ग्राफ आइसोमॉर्फिक होगा। अब इसी बात को देखिए, क्या कहते हैं कि they are identical in every theoretical properties. अब थियोरेटिकल प्रॉपर्टी में हम वर्टेक्स की बात करेंगे, एजेस की बात करेंगे। अगर डायरेक्टेड ग्राफ हो, डायग्राफ की बात करें तो फिर डायग्राफ में भी हम देखेंगे, इन वर्टेक्स आउट वर्टेक्स को भी देखेंगे। लेकिन हम सिंपल ग्राफ की अगर बात कर रहे हैं तो यहाँ डायरेक्शन की बात ही नहीं करेंगे, लूपिंग की बात नहीं करेंगे, पैरेलल की बात नहीं करेंगे। तो आसानी, आसान है इसको वेरीफाई करना। लेकिन अगर डायरेक्टेड ग्राफ हो तो थोड़ा और सावधानी की जरूरत पड़ेगी। Isomorphic graph is exact replica of the main graph. देखिए ये मेन ग्राफ हमारा है, इसी का एग्जैक्ट रिप्लिका है।
देखने में भले ही डिफरेंट स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो हमको विजुअल स्ट्रक्चर से सिमिलरिटी की बात नहीं करनी है। ऐसा नहीं होगा कि हम विजुअल स्ट्रक्चर कुछ अलग बना दें और तब बात करें और देख लें कि भाई देखने में सेम नहीं है तो आइसोमॉर्फिक नहीं है। ऐसी गलती नहीं करनी है। हमको Isomorphic Graph का मतलब है ग्राफ के प्रॉपर्टीज़ के ऊपर आइडेंटिकल है या नहीं है, दोनों में सिमिलरिटी है कि नहीं। अगर है तो किसी भी तरीके से दिखे, कोई भी विजुअल एक्टिविटी हो, विजुअल रिप्रेजेंटेशन हो, हमारे लिए मायने नहीं रखता है। हम ग्राफ के एज के लेंथ की बात नहीं करते हैं, वर्टेक्स के पोजीशन की बात नहीं करते हैं। अगर इनको हम गौर से देखें तो हम आसानी से कह सकते हैं कि ये जो ए है, यहाँ पर ए नोड जो है वो पी से रिप्लेस किया जा सकता है। अगर हम बी की बात करें तो बी को हम एस से रिप्लेस कर सकते हैं। अगर सी की बात करें तो सी को हम क्यू से रिप्लेस कर सकते हैं और डी की बात करें तो डी को हम आर से रिप्लेस कर सकते हैं। बिल्कुल रिप्लेस किया जा सकता है। इसलिए ये 100% अब कंफर्म हो गया कि ये ग्राफ आइसोमॉर्फिक है। तो आइसोमॉर्फस वो विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, आपको समझना होगा। ग्राफ के प्रॉपर्टीज के आधार पर हम फाइंड करेंगे और आसानी से हम ये समझ लेंगे कि ग्राफ आइसोमॉर्फिक है या नहीं है। तो इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं जिन पर आपको विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। और इस लेक्चर में हम डिस्कशन को यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।